हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। Annapurna Kitchen में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ पाव भाजी की रेसिपी। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाना बताऊँगी और इतना जो है कि हमारा बढ़िया बन के रेडी होगा। आप लोग खुद देख लीजिए ये कितना फ्रेश और बिल्कुल दानेदार बन के रेडी हुआ है। जब तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले फटाफट से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस, साथ ही साथ हमारे चैनल की वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं ले ली हूँ कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देना है तीन से जो है दो से तीन बड़े चम्मच यहाँ पे मैं रिफाइन ऑयल ऐड कर दी हूँ। साथ ही अब हम क्या करेंगे, जब ये हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे जीरा। जीरा हल्का हल्का हमारा ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च को कट करके बारीक इसमें ऐड कर देना है। अगर आप लोगों को तीखा थोड़ा और ज़्यादा पसंद है तो आप लोग तीन से चार जो है कि हरी मिर्च ऐड कर लीजिए। तो बस हम हल्का सा इसको पकाएंगे मिर्च को। तो हम इसमें ले लेंगे दो बड़े साइज़ का प्याज हमें ले लेना है, उसको बारीक कट करके इसमें ऐड कर देना। तो देखिए मैं यहाँ पे दो बड़े साइज़ का प्याज मैंने पहले से ही कट करके रख लिए थे, फिर इसमें हम ऐड कर देंगे। तो बस अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ ही हमें क्या करना है, इसे हमारा जो प्याज है वो तब तक हमें पकाना है जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। ये बहुत जल्दी ही ब्राउन हो जाएगा, एक से दो मिनट लगेंगे, फटाफट से हमारा ये ब्राउन हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से हमें प्याज को पका लेना है। तो ये देखिए हमारा हो चुका है ब्राउन। अब हम क्या करेंगे, एक बड़े साइज़ का प्याज कट करके इसमें ऐड कर देना है। फिर हम इन सब चीज़ को मिला के पका लेना है। ये भुर्जी खाना तो सबको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब भुर्जी पाव और बहुत अच्छा भी लगता है, साथ ही साथ ये सबको पसंद भी आता है। ये फटाफट से बन के रेडी भी हो जाएगा, इतना टेस्टी लगेगा कि आप लोग जो है कि खुद मेरी इस रेसिपी को देखने के बाद इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए आप मेरे वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप मेरे वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे तभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए मेरा ये जो टमाटर है हम इसे जो है इस तरीके से पका लेंगे। बस इसमें स्वाद अनुसार नमक जाएगा। इससे क्या होगा, जो हमारा टमाटर है वो फटाफट से गल जाएगा। बस इस तरीके से स्वाद अनुसार हमें नमक ऐड कर देना है। साथ ही हम इसको एक बार चला लेंगे अच्छे से।
नमक डालने के बाद देखेंगे आप लोग, जैसे ही पकेगा तो हमारा जो टमाटर है वह तुरंत ही गलना शुरू हो जाएगा। तो बस अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो चलिए यहाँ पे दो चम्मच मैं मसाले ऐड कर दी हूँ। छोटी चम्मच है, आप लोग खुद देख लीजिए, बिल्कुल छोटी चम्मच से। ये दो चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा जाएगा हल्का सा लाल मिर्च पाउडर, यानी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। साथ ही इसमें जाएगा छोटी चम्मच से एक चम्मच हमारा हल्दी पाउडर। बस इसके साथ हम इसमें आप लोगों को जो है कि अच्छे से इन सब चीज़ों को हमें करना है मिक्स। इसमें अभी हम लोगों को जो है कि पानी ऐड बिल्कुल भी नहीं करना है। बस इस तरीके से हम लोग एक मिनट के लिए बस मसालों को भूनेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें बस भून लेना है मसालों को। जैसे ही हमारा एक मिनट हो जाएगा ना तो हम इसमें क्या करेंगे, अंडा को इसमें हमें फोड़ फोड़ के ऐड कर लेना है। तो बस हम एक बार इसको, एक बार मसालों को हम ऐसे ही चला लेंगे। तो देखिए मसाले हमारा यहाँ पे अच्छे से भून के रेडी हो चुका है, एक मिनट पूरा हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें अंडे को ऐड कर देंगे। तो इस तरीके से हमें फोड़ के ऐड कर लेना। आप लोग चाहे तो एक कटोरी में जो कि एक बाउल में पहले से ही फोड़ लीजिए अंडे को और फिर उसके बाद ऐड करिए, या तो आप लोग डायरेक्ट ऐसे भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं छः से सात अंडे यूज़ करूँगी। ये जो है कि हमारा चार लोगों के लिए बिल्कुल आराम से रेडी हो जाएगा। तीन से चार लोगों के लिए बहुत ही अच्छे से परफेक्ट हमारा सेट हो जाएगा। बस हमें इस तरीके से फटाफट से फोड़ के ऐड कर लेना है अंडों को। और ये ध्यान दीजिएगा, हाई फ्लेम बिल्कुल भी ना हो, मीडियम लो फ्लेम पे इसको हम जब अंडे को ऐड करेंगे ना तो हमारा जो है फ्लेम होना चाहिए मीडियम, और मीडियम से थोड़ा सा कम रहेगा तो भी चलेगा। इससे क्या होगा, हमारा नीचे जो है पकड़ेगा नहीं। वैसे तो मेरा नॉन स्टिक का कढ़ाई है तो इसमें तो है कि जलने का तो मतलब इसमें जलेगा नहीं। अगर आप लोग कोई और कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो बस ये अब हम क्या करेंगे, इसको वापस से हमें थोड़ी देर के बाद हम इसको ऐसे ही चलाना शुरू कर देंगे। बस इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। ये हमारा बिल्कुल अच्छा रेडी हो जाएगा। ये खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा, साथ साथ ये इतना बढ़िया लगेगा ना कि आप लोग बस इसे ही बनाना पसंद करेंगे इस तरीके से। ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगने वाला है। तो हमें इस तरीके से रुक रुक के चलाना है, लेकिन हाँ बराबर चलाते रहना है। तो देखिए किनारों को हम इस तरीके से, यानी कि हमें इस तरीके से चला लेना है।
तो ये देख लीजिए, बिल्कुल इसी तरीके से हमें करना है। इसमें देखेंगे ना तो थोड़ी देर के बाद इतनी अच्छी अच्छी खुशबू आने लगेगी और इतना ये बढ़िया बन के हमारा रेडी होगा कि आप लोगों को देखते ही मुँह में पानी आ जाएगा, बस खाने का मन कर देगा। तो देखिए इस तरीके से हम फटाफट से जो है कि चला लेना है हमें। ये हमारा बिल्कुल अलग अलग दानेदार बन के रेडी हो जाएगा। कुछ लोगों का ऐसा रहता है कि बस ऐसे ही ढीला मिक्स हो जाता है तो लेकिन नहीं, बिल्कुल हमारा फ्रेश बन के रेडी होगा। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इसी तरीके से हमें बराबर चलाते रहना है। देखेंगे कि कढ़ाई से पूरा जो अंडा है हमारा अच्छे से जो है कि छोड़ देगा, मतलब इतना ज़्यादा अच्छे से ये पक के रेडी हो जाएगा। तो देखिए अभी मैं आप लोगों को जो है कि एक मिनट एक मिनट से भी कम, बस थोड़ी देर के लिए हम इसको हल्का सा ढक देंगे बस। अब हमें क्या करना है, फटाफट से ये हमारा जो है कि भुर्जी रेडी हो चुका है, बहुत ही अच्छा बन के रेडी हो चुका है। तो हमें बस इस तरीके से देख रहे हैं ना, बस इस तरीके से हमें चलाते हुए इसको छोटे छोटे जो है कि पीसेस में बिल्कुल बारीक बारीक हमारा देखिए हो गया ना, बहुत ही अच्छा पक्के हमारा रेडी हो चुका है। तो बस इसी तरीके से हमें इसको चला लेना है। ये फटाफट से बन भी जाती है, इसमें बहुत ज़्यादा ताम झाम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा इसमें हमें मेहनत भी नहीं है। बस फटाफट से हमें मसालों को भुनना है और इसे डाल के चला लेना है। ये हमारा बहुत ही बढ़िया रेडी हो जाएगा। तब हम इसमें डाल देंगे धनिया, धनिया के हरे पत्ते इसमें बारीक कर कट करके आप लोग ऐड कर लीजिए। बस कुछ नहीं, बस इसको ऐसे मिक्स कर लेना है। ये हमारा बिल्कुल रेडी है, परफेक्ट बन के हमारा भुर्जी रेडी हो चुका है। खाने के लिए ये बहुत ही अच्छा लगेगा, इतना स्वादिष्ट बना है कि आप लोग खुद ट्राई करेंगे, आप लोगों को बेहद पसंद आने वाला है। तो बस इस तरीके से हम अच्छे से इसको वापस से मिला लेंगे। इस हमारा धनिया का जो खुशबू होगा वो बहुत ही अच्छा आने लगेगा। तो देखिए आप लोग खुद देख लीजिए कितना जल्दी से बन के हमारा रेडी हुआ है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है और फटाफट से हमारा बन के रेडी हो गया है। तो ये हमारा बिल्कुल रेडी है। मैंने जो है कि बंद कर दी हूँ, इंडक्शन पे बनाती हूँ भाई, तो उसको मैंने बंद कर दिया। अगर आप लोग गैस बना रहे हैं तो उसको गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए। और ये हमारा परफेक्ट बन के रेडी हो चुका है। मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ ये हमारा कितना बढ़िया मज़ेदार चटपटा जो है कि भुर्जी बन के रेडी हो चुका है। तो देख लीजिए बिल्कुल दानेदार बन के रेडी हुआ है। इस तरीके से बनाएंगे तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। साथ ही साथ इसे सब लोग खाना पसंद भी करेंगे और इस तरीके से बनाएंगे तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। ये बहुत बढ़िया लगता है। तो चलिए अब ये हमारा रेडी है। अब हम क्या करते हैं, पाव को सेक लेते हैं। तो बस हमें ले लेना है तवा, बस उस पर हमें बटर को इस तरीके से लगा लेना है।
फटाफट से। अब हम क्या करेंगे, पाव को इस तरीके से सेक लेना है दोनों तरफ़ से बटर लगा के। ये हमारा बहुत जल्दी सेक के रेडी हो जाता है। ठीक, इसमें तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बस इस तरीके से सेकिए और जो है फटाफट से ये हमारा रेडी भी हो जाएगा। देख लिए ना कितना अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन। इस तरीके से आप लोग लगाइए, फटाफट से ये हमारा रेडी भी हो जाएगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप लोगों को अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल कर दीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और साथ ही साथ आप मेरे जो है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा। और मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और कमेंट बॉक्स में प्लीज़ आप लोग ज़रूर लिखिए कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसा लगा। आप लोग बस देखते हैं। तो इस तरीके से हम लोग जो है कि ब्रेड को सेक लेंगे। तो देख लीजिए, मैं इस तरीके से इसको सेक के रेडी कर लूँगी फटाफट से। तो ये हमारा रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसको फटाफट से हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो बस इस तरीके से हमें निकाल लेना है, तो हमारा रेडी है। तो चलिए मैं आप लोगों को फाइनली आप लोगों को दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने पाव को इस तरीके से सजा ली हूँ। साथ ही साथ मैं जो भुर्जी बनाई हूँ उसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है इस तरीके से। तो देखिए कितने बढ़िया से हमारा पक के रेडी हुआ है, कितना बढ़िया लगेगा, खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वाद है और जो है कि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। इस तरीके से बनाएंगे तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो प्लीज़ आप लोग मेरी इस रेसिपी को जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरीके से बना के देखिए बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं जो है कि एक थाली में पाव और भुर्जी को निकाल के दिखा दे रही हूँ। तो हमारा ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा है। मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। जय माता दी।